स्वाचिकाल दे सारे नो स्वागत दे तो अड़ास CBL ते PSSB ने नोटिफिकेशन जारी कर दे होया पटवारी दी 710 पोस्ट वास्ते रिकूटमेंट दा प्रोसेस इनिशेट कर देता है ते असी तो अडेनाल मुखातिब ऐस करके हैं के नोटिफिकेशन दी सारी इंपोर्टेंट प्रोवीजन्स नो आपड डिसकस करिए ता जो आपानू पटवारी दी रिकूटमेंट दा सारा प्रोसेस क्लियर होजे सब तो पहला आपा नोट करनी है www.punjab.gov in the website क्योंकि जेड़ी इंफॉर्मेशन हजे नोटिफिकेशन दे विच नहीं है वो ऐसे वेबसाइट ते फर्दर अपडेट किती जाओगी तो आज तेरी फरवरी तो ही ऑनलाइन एप्लिकेशन दिलाइन ओपन कर दिती गई है ते उसी वेबसाइट ते जाके ऑनलाइन अपलाई कर सकते हो ते आखरी तरीक अपलाई करन दी वी मार्च दो हजार पे रखी गई है हालंकि फी पर अंदार समा दो दिन एक्स्ट्रा दिप्त आ गया है वाई मार्च तक तुसी फी पर सकते हो बट इट इस स्ट्रोंगली एडवाईजबल के आखरी तरीक दी डेट जड़ी है उदा वेट ना कीतता जावे उस तो पहले ही फारम अपना कंप्लीट करके आपा सुनिश्चित हो जीए आपा पेपर दी तैयारी दिल लगी है अगे जलने हाँ सब तो पहले हाँ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन दी आपा गल करिए सो इकता किसे भी रिकनाइजड युनिवरस्टी तो ग्रेजुएशन दी डिगरी कंप्लीट होनी चाहिए था डेखोल ते ऐस तो बात आउंदा है जिन्नों आपा आपा आम जबान दे विच कंप्यूटर कोर्स दा सर्टिफिकेट के दिनने हाँ सो जै मैं टेक्निकल गल करना तो एक सो वी के इंट्यादा जड़ा कोर्स है वो कंप्लीट होना चाहिए था है इन कंप्यूटर अप्लिकेशिंस फ्रॉम ए रिकनाइजड इंस्टिऊचन और असर्टिफिकेट ओफ ओ लैवल फ्रॉम दा डेपाट्मेंट ओफ एलेक्ट्रानिक एक्रिडेशन ओफ कंप्यूटर कोर्स जिन्नों आपा डो एक दा ओल दा सर्टिफिकेट के दिनने ते ऐस तो अगे चल दे हो है, पंजाबी तो लाजमी है ही, so 10th class देविच, या ता पंजाबी होए, या फिर कोई भी पंजाब गॉर्मेंट दा equivalent level दा exam clear की ता होए पंजाबी देविच, अप अगंग्लूड करिये, so graduate होना चाहिदा, नाल computer course दा certificate होना चाहिदा, ते नाल ही 10 पंजाबी दा पेपर क्लियर होना चाहिदा, याद रखन वाली गल्य है, कि इस सारी योगतामा, जड़े certificates ने, ये जड़ा notification देविच, फारम परंदी last date है, उस तो पहला तो अटे कोल मौजूद होना चाहिदा है, ये नहीं कि आपा बाद देविच, ओ complete करके, जमा करा दी जड़ा 7th central pay commission है, इनने जड़ा pay matrix scale दितता होया है, as per level 2, ओ दे according pay scale count किता जाओगा, ते initial pay जड़ी पुदती जाओगी, पर मन बेसिस ते ओ होगी 9900 रुपे, बट उस तो पहला, select होन तो बात, training देविच कराई जाओगी, ते 6 महिने दी field training कंड़क कीती जाओगी, इस सार training दोरान, जड़ा stipend मिलूगा, ओ मिलूगा, पंज हजार रुपे पर मन्त, फर्दर आपा के जल देया, ते असामियाँ दा वर्गी कराना, आपा समझ लेने है, so preservation देविचे, different category दे हैं, किनी seats reserve कीती आँगी जाओगी, तो आपा जिमें गल कीती, 710 total post ने, 251 महिलाओँ आ जाओने हो, तुसी ओ पोस्ट दा बेरवा एतो ले सकते हो, बट reserve seat दे, apply करन वास्ते, जो एहम जानकारी है, notification देविच, ओ सबतो पहला है, कि code बहुत त्यान नल परना है, ऐसे notification देविच, different category दा code दितता गया, जड़ा farm देविच, mention करना है, ता ओ बहुत त्यान नल परना ते domicile certificate जमागराना पहुगा, ते ओ दे वास्ते rule एह है, कि एकता as per Punjab government rule ही ओ certificate बनेया होवे, domicile certificate दे आप अगल कर रहा है, ते नाल ही 5 साल तो पुराणा नहीं होना चाहिएदा, domicile certificate, further, reserve seats ते, जड़ा age relaxation देपता जानदा है, ओ दे बारे आपा डिसकस करना है, एकता जड़ी age limit count कीती जाओगी, ओ एक एक दो हजार ते according count कीती जाओगी, ते general category वास्ते 18 तो 70 साल दी उमर है, ते general category या unreserved seat वास्ते 70 साल तक दी उमर है, जगे आपा scheduled class या backward classes दी आप अगल करिये, ता फिर 12 साल दी age limit है, ते केंदर सरकार या state सरकार दे जड़े करमचारी ने उना वास्ते 45 साल दी उमर सीमा रखी गई है, ते नाल ही पंजाब दे जड़े साब का फोजी रे, उना दा age count दा method ए है, के उना दी total age दे विचो उना दा service period reduce कर दिता जाओगा, ते ओस्तो बाद उना नो तिन साल दी age limit दे विच relaxation वी दित दी जाओगी, ते नाल ही आपा करिए fee दवे हुआ, so as plain as it is, unreserved category ते sports वास्ते 1000 रुपए fee है exam दी, ते schedule class ते backward class वास्ते 250 रुपए है, further जड़े साब का फोजी ते dependent ने 200 रुपए fee रखी गई है, ते physically handicapped person वास्ते 500 रुपए fee रखी गई है, ते नाल ही ये किया गया है, ये refundable नहीं है, जे आपा चोन दे दी गल करिए, exam process दी गल करिए, ता एहे paper MCQ based होगा, ओही एक सवाल, चार option हो ते अपा गोड़े काले करने ने, so MCQ based, multiple choice question based एह paper conduct रहा जाओगा, but syllabus हजे define नहीं कीता गया है notification दे विच, तिल लिखिया गया है कि further notification रही, syllabus अपडेट कर देता जाओगा, हालांकि काफी उमीद है कि course ले बस तो ओही रहोगा, जड़ा पिछले paper वे ले सी गा, but क्यूंकि एक different notification रही, पंजाबी दा एक compulsory paper, qualifying paper, attach कर देता गया, group C post नाल, ता फिर एवी group C post है, ता ओ पंजाबी दा compulsory qualifying paper, attach हों दी वी पूरी-पूरी समावना है, तो एसी जिया, पटवारी दी notification दी स्तारी important provisions, जे हजे भी पटवारी दी recruitment process वास्ते तो अनू कोई doubt है, ता तुसी एस वीडियो थिले comment करके question पुछ सक्दे हों, ते साठे platform ते सानू contact भी कर सक्दे हों, ते नाल ही CBL ते असी बहुत जल्द पटवारी दे exam वास्ते dedicated course भी रहे के आ रहे हैं, सो अपने पटवारी दे सुपने नू हकीकत दे विच बदलन नहीं, साठे नाल जुडे रहो, all the very best, thank you.